इरान युद की टैंशन के बीच तुर्की के राश्पती ने नितनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनेन की तरफ से हेजबुला द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कबरें यहां पर देखिए तबाह हो गई है एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वज़े से तबाही का जो मंजर है आप देख सकते हैं यहां पर देखिए जैसे बम के थमाकों के साथ बेरुत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकेट की बॉचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतने ही तेजी से घाड़ी में खेमें बदल रहे हैं इसराइल के खेलाफ मोजट पावफुल ग्रूप बन रहा है इस ग्रुप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुरकी नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुरकी के किलर कमांडो आक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अरदुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वार जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा तपिशन तस्वीरों में है तहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान ने सौधी अरब को साथ लिया है क्या खाड़ी के सभी पावर्पुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से वार टेंशन कम करने का वादा भी किया है साओधी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाडी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क साओधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वजह ये भी है कि तुर्की जैसा ताकत वर देश अरब वर्ड में फूर डालकर खुद को खलीवा साबित करने में लगा है इसराइल मेजालिमी जरूशमी जरूशम में जएर आर राटर है कर दिए जिरेव जएड़ इसराइल है। इसराइल जैसे चैसे ट्राप मे भस्ता इख रहा है उतना ही वर जोन में उसे झझचे लग रहे है मैं इस वक्त इसराइल लिबनान के बॉर्डर के बेहद करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पर एक बजे एक साथ कई दर्जन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं छोटे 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 छेद यहां पर हुए हैं हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर यह देखिए सामने की जो बिल्डिंग है उस पर रॉकेट गिरा था और उसकी वज़द से दिवारें काली पड़ गई हिजबुल्ला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इसराइल पोसिस की आलन बिल्डिंगेट की 5030 वी बटालियन के साजट मेजर रोनी गनिजाते हिजबुल्ला के हमले में मारे ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुल्ला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुल्ला के दो कमांडर मार डाले हैं जिसमें एक एहमद मुस्तगा अलहाज अली और दूसरा मुहम्मद अली हमदान बताय गया है देखिए कि ये पूरा कest तान टुटा फूटा यहांपर देखिए यह गवाही दे रही है तस्वीरें कि लोग जो हैं वो यहां पर अपने प्रीजनों को देखने आ रहे हैं देखिए जिनको ये खबर पता लगी है कि कबुस्तान के ऊपर रॉकेट हमला हुआ है वो लोग यहां पर लगातार जो अटेक हुआ है रॉकेट से उसको देखने आ रहे हैं। अब अतबाई को हिजबुला के मिलिटरी ओपरेशन का चीफ बनाये गया है। युद्ध में परास्त करना हिजबुला तो क्या कैई देशों के भूते की बात नहीं। ब्राउन युनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है। कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये हैं। अमेरिके हत्यारों के आपूर्ती में लगबग 57,000 तोफ खाने के गोले, तोफों के लिए 36,000 राउंड गोला बारू, 20,000 M4A1 राइफले, 14,000 अंटी टैंक मिसाइले और 8,700 MK 82 500 पाउंड बंब शामिल है। इसराइल के लडाकू जैट हों या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे हैं। इसराइल के लिए 4,4 बिलिएन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है। अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में हैं, हर तरफ से हैं, चाहे हत्यार हो, चाहे बाहूबल हो, चाहे आटम बम हो, इसराइल को जिसकी जरूरत होगी सूपर पावर वो देगा, लेकिन युद्ध में कभी इसराइल को जुकने नहीं देगा। अमेरिका की यही गारंटी नितन्याहू को सभी दुश्मनों से भिढ़ने की पावर देती है। सूपर पावर का इसराइल के साथ खड़े रहना उसकी जीत और वजूत दूनों के लिए जरूरी भी है। वन्ना बारूत के धेर पर बैठे इसराइल को इरान और तुर्की जैस के सभी को चौका दिया था। तब से दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचेन है कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है। अब लगवग नौ दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है जो इरान के ताबूत में आकरी कील साबित हो सकती है। इरान प हमले को तैयार इसराइल देखते रह जाओगे खामनेई। अब इरान का हाल हिस्बुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है। इसराइल में पिछले नौ दिनों से एक ऐसे हमले की खौफनाक और भयानक तैयारी चल रही है। जिसके बारे में शायद इरान को पक्के तौर पर पता नहीं है। इसराइल के प्रधान मंत्री नेतन मचा कर रख दिया है। दावा किया जा रहा है कि इसराइल के इस हमले की बनक मिलने के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उल गई है। जरा देखे इसराइल के रक्षा मंत्री यौफ गैलेंट ने क्या कहा है। इरान को समझ नहीं आएगा कि क्या हुआ और कैसे हुआ। यौफ गैलेंट का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है। सूत्रों की माने तो इसराइल इरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है। माना जा रह में हुई सीक्रेट डील उला दो इरान के आटमी ठिकाने लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमाणू परिक्षन किया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिछले 120 घंटे में एरान में आय भुकम और परमाणू वंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है इसलिए बाइडन और नेतनियाहू ने 50 मिनट तक पून पर बाच्चीत के दौरान लगबग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाईल हमलों का जवाब जबरदस तरीखे से दिया जाएगा बहले ये कियास लगाए जा रहे थे कि अमेरिका इसराइल पर दबाव बना चुका है कि वो इरान के परमाणू ठिकानों को दबाव नहीं करेगा लेकिन जब से अमेरिका को कूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम कियाड में एटमी परिक्षन ही किया है तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके एटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी जंडी दे चुका है ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे हैं अब ये भी जान लीजे कि इरान ने 5 अक्तूबर को क्या किया था इसराइल के साथ बढ़ते संगर्ज के बीच 5 अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवरता का भुकम दर्ज किया गया भुकम का केंद्र कतित तौर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के गरीब था इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिकिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है ऐसे अब दावे किये जा रहे हैं भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अटकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का परिक्षन किया है दावों के मताबिक भुकम का केंदर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनर्जी प्लांट के करीब था बुकम के दौरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती है ये लहरे वैसी नहीं थी ये लहरे वैसी थी जैसी निूकलियर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है इसलिए दुनिया भर के रक्षा एक्सपोर्ट और विग्यानिक ये दावा कर रहे हैं कि इरान ने पर्माणू परिक्षिन किया है इरान ने इन दावो का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने अटम बं का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुंदर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था आनों को काफी नुकसान मौचाया था उस वक्त इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट स्लिंग सभी इरानी मिसाइलों को रोक नहीं पाये थे लेकिन इसराइल के रक्षा मंतरी का साब कहना है कि इरान का मिसाइल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं जरा देखे इसराइल डिफेंस फोर्स की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षा मंतरी यॉफ गैलिंट क्या कह रहे हैं खबरों के मुताबक इसराइल के रक्षा मंतरी यॉफ गैलिंट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 के कमांडर्स से बाचीत किये दावा किया गया है कि इरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का नित्रिफ्ट किया था खबरे ये भी है कि आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 का वार प्लैन इतना जबरदस्थ है कि इसराइल के रक्षा मंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उटता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमेटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर ज़रूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोकिम उठा सकता है इसराइली मीडिया के मताबिक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5 से 10 सालों में इसराइल का वजूद ही मिड़ जाएगा और अगर इसराइल एरान को तभा कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिली स्ट में सुपर पावर बन जाएगा